आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। हल्द्वानी में मदरसा मस्जिद ढहने के दौरान भड़की हिंसा, चार की मौत, 250 से अधिक घायल, देखते ही गोली मारने का आदेश। अगर कोई कानून हाथ में लेगा तो धामी सरकार निपटने में सक्षम, हल्द्वानी हिंसा पर गिरिराज सिंह का बड़ा बयान। हल्द्वानी में भड़की हिंसा पर बोली डीएम वंदना सिंह, कोर्ट के आदेश पर हुई कार्रवाई। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। हल्द्वानी में मदरसा मस्जिद ढहने के दौरान भड़की हिंसा, चार की मौत, 250 से अधिक घायल, देखते ही गोली मारने के आदेश, लगा कर्फ्यू। जी हाँ, उत्तराखंड के हल्द्वानी में एक अवैध मदरसा और उससे लगी मस्जिद ढहने के दौरान हिंसा भड़क उठी है। इसके चलते चार लोगों की मौत हो गई है, 250 से अधिक घायल हो गए हैं। मदरसा ढहाने गई टीम पर गुस्साई भीड़ हिंसक हो गई। रिपोर्ट्स के अनुसार भीड़ के साथ झड़प में कम से कम 50 पुलिसकर्मी घायल हो गए। मदरसा तोड़फोड़ का विरोध करते हुए वन भूलपुरा में भीड़ ने पथराव शुरू कर दिए। घायल पुलिसकर्मियों का इलाज स्थानीय अस्पताल में चल रहा है। यहाँ बढ़ती हिंसा को देखते हुए देखते ही गोली मारो का आदेश दे दिया है। पूरे क्षेत्र में कर्फ्यू लगा दिया गया है। शहर में भारी मात्रा में पुलिस फोर्स व सीआरपीएफ तैनात किया गया है। हिंसा को देखते हुए मुख्यमंत्री धामी ने हाई लेवल मीटिंग की है। हल्द्वानी के मालिक बगीचा क्षेत्र में एक मदरसा और उसे लगी मस्जिद स्थित है। स्थानीय प्रशासन ने मदरसा और मस्जिद को अवैध घोषित करते हुए उनके ढहने का आदेश दिया है। गुरुवार को पुलिस फोर्स के साथ प्रशासन के लोगों की टीम मौके पर पहुंची। बुलडोजर से मदरसा ढहने की कार्रवाई शुरू हुई तो वहां जुटी भीड़ उत्तेजित हो गई। भीड़ हिंसक हो गई और पथराव आगजनी शुरू हो गई। पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी। भीड़ के पथराव में 50 से अधिक पुलिस वाले घायल हो गए। भीड़ ने थाने के बाहर और भीतर खड़े वाहनों को आग के हवाले कर दिया। मजिस्ट्रेट ने दिया गोली मारने का आदेश। जी हाँ, उधर हिंसा को देखते हुए मजिस्ट्रेट ने पुलिस को स्थितियों को नियंत्रित करने के लिए उपद्रवियों को देखते ही गोली मारने का आदेश दिया है। जिला मजिस्ट्रेट ने मुख्यमंत्री को जानकारी दी है कि क्षेत्र में बड़ी सभाओं में पर प्रतिबंध लगाने के लिए निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है और सामान्य स्थिति बनाए रखने के लिए दंगाइयों को देखते ही गोली मारने के आदेश दिए गए हैं। बढ़ते अगली खबर की ओर।
अगर कोई कानून हाथ में लेगा तो धामी सरकार निपटने में सक्षम, हल्द्वानी हिंसा पर गिरिराज सिंह का बड़ा बयान। जी हाँ, उत्तराखंड का हल्द्वानी हिंसा की आग में जल रहा है। यहाँ अतिक्रमण के खिलाफ प्रशासन की कार्रवाई पर लोगों का गुस्सा भड़क गया है। इसके बाद क्षेत्र में हिंसा को काबू करने के लिए कर्फ्यू लगा दिया गया है और दंगाइयों को देखते ही गोली मारने के आदेश दिए गए हैं। हल्द्वानी हिंसा पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि अगर कोई कानून हाथ में लेता है तो उससे निपटने की तैयारी भी सरकार ने कर ली है। गिरिराज सिंह ने कहा, किसी को भी अपने हाथ में कानून लेने का अधिकार नहीं है, चाहे धार्मिक स्थिति हो या कोई और कारण हो। उत्तराखंड में अगर कोई कानून हाथ में लेगा तो धामी सरकार ने उससे निपटने की तैयारी भी कर ली है। बढ़ते अगली खबर की ओर। हल्द्वानी में भड़की हिंसा पर बोली डीएम वंदना सिंह, कोर्ट के आदेश पर हुई कार्रवाई। जी हाँ, हल्द्वानी में हुई हिंसा को लेकर नैनीताल के डीएम वंदना सिंह ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने बताया कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद प्रशासन की टीम अतिक्रमण हटाने गई थी। इससे पहले सभी को नोटिस जारी कर सुनवाई के लिए समय दिया गया था। कुछ लोग इसके खिलाफ कोर्ट भी गए थे। इसके बाद सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए पीडब्ल्यूडी और नगर निगम के द्वारा निध्वंस अभियान चलाया गया। ये कोई अलग गतिविधि नहीं थी और किसी विशेष संपत्ति को टारगेट नहीं किया गया था। किसी भी संपत्ति या स्थिति से निपटने के लिए प्रशासन की टीम तैयार है। अराजक तत्वों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसी तरह के दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।